कि रिलाक्स एक लंभी है रिष्वास परें और छोड़ें अगले कुछ मिनिट के लिए नॉर्मल प्रिधिंग करेंगे नॉर्मल प्रिधिंग मतलब आप कहेंगे नॉर्मल तो प्रिधिंग हम वगत करते हैं लेकिन नहीं हम हर वगत abnormal breathing करते हैं, maximum of person जो है, प्रोपर तरीके से जो natural breathe का जो style है, उसको follow नहीं करते हैं, हमारी जो breathing करने का जो तरीका है, वो correct नहीं है, तो सही तरीका क्या है breathe करने का, जो हमारा breathe करने का जो natural तरीका है, वो है कि हमारी जो breathe है, वो abdominal breathing होनी चाहिए, यानि कि हमारी जो सांस है वो लंबी घहरी और जो निश्वास है वो भी लंबी और घहरी होनी चाहिए आई मिन जब आप सांस लें तो आपकी सांस इतनी घहरी होनी चाहिए कि उसको लेने से आपका पेट फूलना चाहिए और जब आप सांस ठोड़ें तो आपका निश्वास इतना गहरा होना चाहिए कि आपकी बाहर निकलती श्वास के साथ आपका पेट पूरा अंदर की और फोल्ड होना चाहिए यानि कि इतनी लंबी गहरी सांस ले कि आपका पेट फूले और इतनी गहराई से सांस छोडे कि आपका पेट पुरा अंदर की और फोल्ड हो, लेकिन अभी हम क्या करते हैं, अभी हम shallow breathing करते हैं, जिसको medical language में emergency breathing बोला जाता है, यानि कि हम उपर ही उपर से सांस बस लेते छोड़के रहते हैं, बहुत उसकी कोई गहराई नहीं होती है, और वो breathing जो है, एक तरह की chaotic type of breathing हो हमारे जो lungs को जो proper oxygen चाहिए, या जो हमारे heart को जितने घहरी breathing से oxygen मिलती है, वो जो उसे चाहिए, वो नहीं मिल पाती है, तो अभी आप क्या करें, अपनी कमर को सिता रखें और deep breathe करें, लंबी घहरी श्वास लें और छोडें, लंबी घहरी श्वास लें और छोडें, लेकि proper breathing करने से कितना दूर हैं, तो थोड़ा कम जोड़ लगाके, बिना इसको जाड़ा heart किये, just breathing, breathe out करें, लेकिन deep breathing and deep breathe out करें, आपकी श्वास उपर ही उपर से वापस नहीं जानी चाहिए, वो घहरी आपके नाभी तक आनी चाहिए, नीचे, हलाकि हमारी श्वास पेट में न चाहिती है, जाती तो लंस में ही है, लेकिन उसका जो impact है, वो फेट तकाता है, जो हमारा diaphragm, जो हमारे binge pain और पीट, अब आप हमारी पसली है, इसके बीच में जो जो मुझे proper नम याद मेंसी एर, diagram ऐसे कुछ, न कि हमारे चाहिए, हम बीच में होता है, जो बीच में करते है तो फैलता है और सुकड़ता है तो हमें इतनी proper breathe करना चाहिए कि वो अच्छी तरह से फैले और सुकड़े लेकिन वो तब ही उपाएगा जब आप ग्यारी श्वास भरेंगे तो शुरू करें कुछ ना करें बद ग्यारी श्वास भरें और छोड़ें दू मिनिट के लगवर यही करना है और वाज करें कि क्या आपके सांस लेने से आपका पहार की और फैल रहे है और क्या आपके सांस छोड़ने से आपका पेट अंदर की और जा रहे अगर आपके शुपाइट फैलता है जिसको हम abdominal breathing बोलते है तो आप राइट सांस ले रहे हैं, बिशक आप अपने पेट पे हाथ रखे देखें, अगर आपका पेट फैलता है, तो यूर राइट, लेकिन अगर आपका पेट ना फैल कि आपकी चेस्ट पर ही श्वास चली जाती है उपर से, तो वो फूर स्टाइल अप प्रीदिंग है, तो आपको फिर पूरी ऑक्सीजन आपकी शीव को नहीं मिलती है, करते रहें, और इस प्रीदिंग स्टाइल को यह नहीं किकेवल यहीं पर आप दो मिनिट के लिए, तीन मिनिट के लिए किया और फिर वो यह शैलो ब्रीदिंग करनी शुरू कर दिया आपने, आपने डे आ आपनी ब्रीदिंग बोलते हैं, जो नेचरल ब्रीदिंग है, आपको मालू में जब पच्चा जनम लेता है, जब बेबी एक दिंग का होते हैं, आपने देखा, वो कैसे सांस लेता है, इसकी पेट है, वो लगादार ऊपर नीचे होता है, वो चाती से सांस नहीं लेता है, क्योंकि वह भी बिल्कुल फ्रेश एकदम नैचरल तरीके से प्रकर्थिक तरीके से सांस ले रहे हैं लेकिन जैसे जैसे वह बच्चा पड़ा होगा और उसकी आत्ये बिगड़ेंगे हमारी तरह तो फिर वह भी शैलो प्रिदिंग लेना शुरू कर देगा तो दिरे-दिरे हम प्रकर्थि जो प्रकर्थिक तरीका है सांस लेने का उसे कट जाते हैं और यह अन्नैचरल जो एक तरीका है लिए जिसको मेटिकल लैंग्वेज में अमर्जंसी ब्रीदिंग बोला जाता है वो हम लेना शुरू कर देते हैं तो आपने emergency breathing नहीं लेनी है emergency breathing तब भी करें जब कोई emergency हो मानली ज़ी आपके उपर कोई emergency आगी आपके खर में आग लगी है और आपने उसको बुझाना है तब आप राई से बैटका घारी घरी श्वासे थोड़ी बरेंगे जाही है उसहोग अपकी जो breathing है बहुत fast हो जाएगी आप घबरा जाएंगे आपका heart rate बड़ेगा और आपकी श्वास बहुत shallow और उतली हो जाएगी लेकिन जब आप normal हैं बिल्कुल ठीक है तो अपनी breathing को भी normal रखें जारी रखें चेक करें कि आपकी श्वास पेट से चल रही है या नी चल रही है एक minute के ल सांस छोड़नी है और आप हैरान हो जाएंगे अगर आपने इस pattern को adopt कर लिया अगर आपकी body ने इसके जास adjustment कर लिया और आपका एक natural अगरेंग बन गया कि आपकी श्वास अब घहरी ही चलती है घहरी दीमी और rhythm में अगर आपकी श्वास चलनी चुड़ोगी आपका पूरा ब्रीधिंग के pattern को change करने से हमारी ज़्यादा तर जो श्रीलिक और मानुसी बिमारियां हमें लगती है इसमें बहुत सारी तो इसी करके लगती है कि हम प्रौपर ब्रीधिंग ही नहीं करते हैं हम हो श्यालोग और उतली ब्रीधिंग करते हैं जिससे कि हमारे श्वीर को करना आता है घहरी श्वास में या अगर आपको कभी आपका mood upset हो जाता है आपको गुस्ता आता है तो दूसरे लोग आपको क्या मोलते हैं शांत हो जाओ एक तो गहरी सांस भरो तो हर जगा पे घहरी श्वास का कितना प्रभाव है कितना लाब है कुछ सेकिंड दोर करें ल लंबी ख्यारी श्वास भरें और छोड़े और जब भी आपको उपनी आपको शांत करना हो कुछ न करें सिर्प 2-3 मिनट के लिए लंबी ख्यारी श्वास भरें और चोड़ें और आप रिलेक्स हो जाएंगे शांत होने शुरू हो जाएंगे टेंशन में, स्ट्रेस में, तनाव में वही लोग जाड़ाता राते हैं, जिनकी श्वास लेने का तरीका ठीक नहीं है, लेकिन अगर आप दीब और घ्रिजमेटिकल फ्रिधिंग लेंगे, तो आपका टेंशन, एंसाइटी, ये चीजे भी दूरोनी शुरू हो जाएंगे, बेसिए हो जाएंगे, जिसका डिंगे, कर दो दूरोनी, जीदो कहरें तो जिदिए हैं, जिसका डिदा उपन भी। ईयार किर प्रिदावरा हैं, जो किर देखेन से तबैकिन58